दोस्तों, आप में से ही कई सारे हमारे व्यूअर्स, कई सारे हमारे सब्सक्राइबर्स अक्सर हमें कमेंट करते हैं और बोलते हैं कि सर B.Ed मुझे करना है और B.Ed में बैकडेट से मुझे एंट्री मिल रही है या बैकडेट से मैं अपने मार्कशीट्स ले पा रहा हूं क्योंकि मुझे किसी ने एडवाइस किया है इस UNIVERSITY के बारे में। अब दोस्तों, B.Ed जैसा जो कोर्स है जो खुद ही एक काउंसिल से अप्रूव्ड है, मतलब कि NCTE जो काउंसिल है उससे एफिलिएट होना चाहिए कोई भी B.Ed कोर्स, तभी आप उस कोर्स को कंप्लीट कर पाते हैं। इन कोर्सेज को बैकडोर से आप कैसे ले लेते हो, बैकडेट में एंट्री कैसे हो जाती है, क्या UNIVERSITY को अपनी लिस्ट को भेजना क्या मैंडेटरी नहीं है NCTE में, क्या वो लिस्ट अपनी भेजती नहीं है या फिर NCTE खुद इसमें इन्वॉल्व है? ऐसे कई तरह के क्वेश्चंस हैं जो हमसे पूछे हैं हमारे सब्सक्राइबर्स ने। दोस्तों, मैं आपको बता दूं, जितने भी लोग हमारी वीडियोस को देखते हैं, मैं सभी को आपको बता दूं कि हम हमेशा कोशिश करते हैं आप लोगों को अवेयर करने की क्या कुछ चल रहा है। और दोस्तों, आप में से किसी को भी कोई भी हमसे मदद चाहिए, मैं आपको बता रहा हूं बार-बार कि अगर वो प्रॉब्लम जेन्युइन होगी और बड़ी प्रॉब्लम होगी जिसमें कि आपको फंसाया जा रहा है या आपके अगेंस्ट कुछ काम किया जा रहा है, तो मैं आपकी बिल्कुल मदद करूंगा। मैं और मेरी पूरी टीम उस कॉलेज या UNIVERSITY तक आपके साथ जाएंगे और आपकी जितनी भी मदद हम लोग कर पाएंगे उसमें मदद जरूर करेंगे। और छोटी मोटी कोई अगर चीजें हैं आप हमें Whatsapp कीजिए, कमेंट में बताइए, हम उसका सॉल्यूशन आपको बता देंगे। वो स्टेप भी आप फॉलो करेंगे तो भी आप उन चीजों से जरूर निकल जाएंगे। ऐसी कई सारी चीजों के लिए हम डिस्कस करेंगे अपने इस वीडियो में। दोस्तों, बने रहिए हमारे इस वीडियो के साथ। नमस्कार दोस्तों, स्वागत करता हूं आप सभी का अपने इस YouTube channel पर जिसका नाम है UNIVERSITY INDIA। मेरा नाम है वीरेंद्र वर्मा। जैसा आप सभी जानते हैं, हम देश विदेश की यूनिवर्सिटीज, कॉलेजेस, उनके कोर्सेज को एक्सप्लोर एंड रिव्यू करते हैं और आपको बताते हैं सब कुछ। दोस्तों, हालांकि अपने हिंदुस्तान में कई सारे ऐसे स्कैम चलते हैं, कई सारी प्रॉब्लम्स चलती हैं। सब प्रॉब्लम्स के ऊपर वीडियोज बनाना, सब प्रॉब्लम्स को लेकर आना सामने पॉसिबल तो नहीं है, पर मैं आपको बता दूं, हमारा चैनल काम करता है सिर्फ एजुकेशनल चीजों के ऊपर। एजुकेशनल जो भी कुछ प्रॉब्लम्स हैं उनको डिस्कस करते हैं, कौन सी यूनिवर्सिटीज, कौन से कॉलेज अच्छे हैं, कौन से कोर्सेज अच्छे हैं, काउंसिल क्या क्या है, सबके बारे में बताते हैं आपको अपने चैनल पर। दोस्तों, B.Ed क्या है? B.Ed bachelor in education, bachelor of education भी आप इसको बोल सकते हो। दो साल का ही कोर्स होता है, पहले एक साल का था चौदह पंद्रह तक, उसके बाद ये दो साल का होना शुरू हो गया। न्यू एजुकेशन पॉलिसी आई तो उसमें बताया गया एक साल की B.Ed दोबारा चालू कर देंगे। अभी भी हमारे हिंदुस्तान में देखा जाए दो साल की और चार साल की B.Ed पहले से चल रही है। एक साल की B.Ed आएगी, वो कब आएगी अभी उसके लिए कोई अपडेट नहीं है। आप उसके लिए बिल्कुल भी अभी से अवेयर ना हो जाएं कि हम बीस इक्कीस में या इक्कीस बाईस में एडमिशन हमने लिया है या लेने वाले हैं, या किसी ने आपके साथ ठगी कर दी हो तो एक बात अलग है। दो साल की B.Ed है, दो साल की B.Ed में ही आपका एडमिशन होगा। अब मैं आपको बताऊंगा उस पूरे सिस्टम के बारे में कि कॉलेज, UNIVERSITY या गवर्नमेंट UNIVERSITY के बीच में ये बैकडोर से एंट्री हो कैसे जाती है। दोस्तों, उससे पहले मैं आपको बताना चाहूंगा कि आप में से जितने भी लोग पहली बार आए हैं हमारे इस चैनल पर, पहली बार देख रहे हैं हमारे इस वीडियो को, मैं आपको बता दूं इसी तरह के एजुकेशनल वीडियोज हम लेकर आते हैं आपके लिए। और दोस्तों, अच्छा लगे आज का हमारा वीडियो, हमारे चैनल को अभी सब्सक्राइब करें, साथ में लगा बेल आइकन जरूर दबा दें और हमारी वीडियो को ज्यादा से ज्यादा अपने दोस्तों, परिजन, परिवार में शेयर करें, ताकि वो भी हर तरह के जो अपडेट्स आते हैं एजुकेशन में, क्या स्कैम है, क्या प्रॉब्लम्स हैं, कौन से अच्छे अच्छे इंस्टीट्यूशंस हैं, वहां आप ज्वाइन कर सकें, इन सब की इंफॉर्मेशन आपको मिल सके।
दोस्तों B.Ed में क्या है कि जितने भी यूनिवर्सिटीज हैं, जितनी भी प्राइवेट यूनिवर्सिटी हैं, इस पर बाद में आते हैं, पहले थोड़ा सिस्टम समझाते हैं। कॉलेज क्या है, जितने भी गवर्नमेंट यूनिवर्सिटीज हैं उसके अंडर बहुत सारे कॉलेजेस होते हैं, जितने भी प्राइवेट कॉलेजेस वहां बन जाते हैं, गवर्नमेंट कॉलेज बन जाते हैं, तो वो तो बाउंड है। बाउंड क्यों है? क्योंकि उन्हें जितने भी एडमिशन लिए, मैं हरियाणा का पहले एग्जांपल देके आपको समझाता हूं, या सीसीएच चौधरी चरण सिंह यूनिवर्सिटी का भी एग्जांपल ले सकते हो। मान लीजिए एक कॉलेज है, जब आपने एडमिशन किया, काउंसलिंग किया, एडमिशन आपने डाला, डालने के बाद में सीट अलॉट होगी, अलॉटमेंट के अंदर आपका नाम आता है, काउंसलिंग होती है, एडमिशन हो जाता है। मतलब सभी कॉलेजेस बाउंड हैं अपने आप को, अपनी लिस्ट को भेजने के लिए उस यूनिवर्सिटी को। लिस्ट भेजनी ही पड़ेगी कि कितने एडमिशन टोटल किए, 100 सीट्स हैं, 89 एडमिशन हुए तो 89 ही रजिस्टर होंगे, उसके आगे नहीं हो सकते। ये गवर्नमेंट यूनिवर्सिटीज का सिस्टम है, यहाँ पर इसीलिए कोई झोल नहीं हो पाता जल्दी से, और होते भी हैं तो दोस्तों वो तो है, बहुत सारी यूनिवर्सिटीज आए दिन हमारे सामने चीजें आती हैं और हम आपको बताते भी अपनी वीडियोज में। आते हैं प्राइवेट यूनिवर्सिटी में, जहां सबसे ज्यादा झोल ये चलता है। है क्या चीज कि इन प्राइवेट यूनिवर्सिटीज को लिस्ट अपनी सबमिट करनी होती है NCTE के अंदर या नहीं, ये तो बेहतर बताएगी आपको NCTE। आप वहां पे एक आरटीआई लगाइए, यूनिवर्सिटी को आप आरटीआई लगाएंगे तो वो लोग बचेंगे। दोस्तों कोई भी व्यक्ति अपने लूप पॉइंट्स को, जो लूप पॉइंट्स होते हैं उसके, वो बताना नहीं चाहता। आप यूनिवर्सिटी को आरटीआई लगाओगे तो रिप्लाई नहीं करेंगे इन चीजों को जिसको बताना नहीं चाहते, पर जिन चीजों को बताना चाहते हैं उसका रिप्लाई फटाफट से आपको कर देंगे। होता क्या है कि इनकी लिस्ट जल्दी सबमिट वहां पे होती नहीं है NCTE के अंदर, तो ये क्या होता है, बैकलॉग्स पूरा भर देते हैं अपना। अगर आज भी कई सारी ऐसी यूनिवर्सिटीज आपको मिल जाएंगी, आप एडमिशन लेना चाहते हैं, आप बोलते हैं 19-21 में एडमिशन हो जाए या 18-20 में हो जाए, कई सारी यूनिवर्सिटीज आपको एडमिशन देने को तैयार हो जाएंगी। आपके शायद फाइनल ईयर के एग्जाम्स करा भी लें या ना भी कराएं, वो उनकी मर्जी होती है, बट ऐसा कुछ जरूरी नहीं है कि वो लिस्ट अपनी सबमिट करेंगे ही वहां पर। कब वो लिस्ट सबमिट करते हैं, मैंने आपको पहले बताया कि आप NCTE में आरटीआई लगाओगे, सब डिटेल आपको निकल जाएगी। किसी भी प्राइवेट यूनिवर्सिटी से अगर आपने B.Ed की है तो मैं आपसे सिर्फ यही बोलना चाहूंगा, पहले उनके रिकॉर्ड में चेक करवा लें कि उस B.Ed की एंट्री है भी कि नहीं। पता चला आपको कि एक बैकडोर से या फिर आउट ऑफ वे से निकाल दिया हो आपकी B.Ed को और यूनिवर्सिटी में कोई रिकॉर्ड ही ना हो। आपने अगर कोर्स किया है B.Ed तो ऑब्वियस सी बात है आप उसको जॉब में अप्लाई करोगे जरूर, फिर चाहे आप उसको लगाएं किसी भी प्राइवेट जॉब में या गवर्नमेंट जॉब में। गवर्नमेंट जॉब में लगाओगे तो भी और प्राइवेट जॉब लगाओगे तो भी उसकी Verification होगी जरूर। तो बेहतर है कि आप उसको पहले से ही वेरीफाई करा के रखें। आरटीआई लगाओ यूनिवर्सिटी के ऊपर, NCTE को भी आप आरटीआई लगाओ, उनसे पूछो कि क्या इस यूनिवर्सिटी को NCTE का अप्रूवल है। दोस्तों अगर NCTE का अप्रूवल नहीं है तो यूनिवर्सिटी वैसे भी आपको B.Ed नहीं करा सकती, और बिना NCTE का अप्रूवल कोई यूनिवर्सिटी अगर आपको करवा रही है B.Ed तो वो इलीगल है। किसी भी यूनिवर्सिटी को 100 सीट्स का, 200 सीट्स का अप्रूवल मिलता है या 60 सीटों का अप्रूवल मिलता है, उसके ऊपर भी कई सारी यूनिवर्सिटीज एडमिशन ले लेती हैं। ऐसा भी हमारे नोटिस में कई बार आया है। और ये सब कैसे है, क्योंकि आप ही लोग जितने भी हमारे सब्सक्राइबर्स हैं, आप लोग हमें अपनी मार्कशीट्स भेजते हो, आप लोग अपनी सब नॉलेज, आपका जो एक्सपीरियंस है वो शेयर करते हो। हमने एक वीडियो बनाई थी सरदार पटेल यूनिवर्सिटी के बारे में, जो बालाघाट में यूनिवर्सिटी, एमपी में यूनिवर्सिटी है, किस तरह से प्रॉब्लम चल रही है वहां पर डीएड, B.Ed, एमएड को लेकर। और भी कई सारी यूनिवर्सिटीज हैं, सब यूनिवर्सिटीज का नाम लेना तो आसान नहीं है एक ही वीडियो के अंदर। दोस्तों किसी भी यूनिवर्सिटी से आपने B.Ed की है, आप जानना चाहते हो कुछ भी, हमें कमेंट बॉक्स में आप बताइए, हम उसके बारे में आपको जरूर बताएंगे कि क्या कुछ है, आपकी सही है या नहीं, और किस तरह से आपको B.Ed करनी चाहिए। दोस्तों कोई भी किसी भी तरह के डाउट्स हैं आपके दिल में किसी भी कॉलेज, यूनिवर्सिटी या किसी भी कोर्स को लेकर, आप हमें कमेंट बॉक्स में बताएं या हमें Whatsapp करें। आप कमेंट बॉक्स में बताएंगे तो और भी लोगों तक इंफॉर्मेशन पहुंच पाएगी कि भाई क्या आप जानना चाहते हो, हम उस पर वीडियो बनाएंगे या आपको उसी कमेंट के ऊपर रिप्लाई करेंगे कि ये उसका सॉल्यूशन है। आप उस सॉल्यूशन को ही फॉलो करेंगे तो भी आप अपनी प्रॉब्लम से बाहर जरूर निकल जाएंगे। और आपको कोई भी किसी भी तरह की प्रॉब्लम है, हालांकि हमने वीडियोस बनाई है कि स्टूडेंट्स के क्या अधिकार हैं, उन वीडियोस को भी आप देखोगे तो भी अपने अधिकारों के आप बिल्कुल जान जाओगे। और दोस्तों आप कोई भी किसी भी तरह की मदद हम लोगों से लेना चाहते हैं, आप किसी प्रॉब्लम में फंस गए हैं, आप हमें कमेंट बॉक्स से बताएं या Whatsapp करें, हमें फेसबुक पे आप कमेंट करें, हम उसका रिप्लाई जरूर करेंगे और आपको जरूर बताएंगे आपको क्या करना चाहिए उस प्रॉब्लम में। दोस्तों अच्छा लगा हो आज का वीडियो, हमारे वीडियो को ज्यादा शेयर करें अपने दोस्तों, परिजन, परिवार में, ताकि वो भी जान सकें अपने एजुकेशनल राइट्स को और वो भी जान सकें क्या कुछ चल रहा है हमारे हिंदुस्तान के एजुकेशन सिस्टम में। बहुत बहुत शुक्रिया दोस्तों, धन्यवाद हमारी वीडियो के साथ बने रहने के लिए।